मीरा एक मेहनती लड़की थी। उसकी शादी गोपाल नाम के लड़के से हुई थी। मीरा अपने सास ससुर और पति के साथ बड़े प्यार से रहती थी। उसकी सास और वो दोनों मिलकर घर का सारा काम करते थे। सब अच्छा चल रहा था। लेकिन शादी के एक साल के अंदर ही मीरा के पति की एक्सीडेंट में मौत हो जाती है। उस बेचारी पे तो अब दुख का पहाड़ गिर गया था। सुनिए जी, बहू के माता पिता भी नहीं है और अभी गोपाल की भी मौत हो गई है। हमें उसके लिए कुछ करना चाहिए। तुमने सही कहा, वो बेचारी दिन भर अपने कमरे में बैठकर रोती रहती है। लेकिन अभी उसने अपने आप को संभालना सीखा है। मैं सोच रही थी क्यों ना हम उसके लिए कुछ काम धंधा शुरू कर दें जिसमें वह दिन भर बिजी रहेगी। हाँ, वैसे आइडिया तो अच्छा है। तुम उससे बात करके देखो, देखो वो किस चीज़ में अच्छी है, उसे क्या पसंद है, फिर उसके हिसाब से हम कर लेंगे सब मैनेज। ठीक है, मैं आज ही उससे बात करती हूँ। थोड़ी देर में मीरा घर आती है। कहाँ गई थी बेटा? माँ जी, मैं मंदिर गई थी। रुको, आपके लिए चाय बना के लाती हूँ। अरे नहीं नहीं बेटा, तू मेरे पास आके बैठ, तुझसे ज़रूरी बात करनी है। क्या तुमने आगे के बारे में कुछ सोचा है? नहीं माँ जी, लेकिन सोच रही हूँ कि कोई काम धंधा चालू कर दूँ। गोपाल जी के जाने के बाद मुझे मैं आप लोगों पे बोझ लग रही हूँ। अगर मैं कोई काम करूँ तो मुझे भी अच्छा लगेगा और मेरा भी वक्त बीतेगा। हाँ बेटा, सही कहा तूने। मैं भी तुझसे यही कहने वाली थी। तू अगर खुद को किसी काम में डाल देगी तो तुझे वक्त का पता भी नहीं चलेगा। क्यों ना हम कपड़ों को इस्त्री करना चालू कर दे, इसमें कोई इन्वेस्टमेंट भी नहीं है, तो नुकसान की तो कोई बात ही नहीं। जो भी पैसे आएंगे सब प्रॉफिट ही होगा। हमें बस इस्त्री और टेबल की ज़रूरत होगी। हाँ बेटा, वैसे आइडिया तो अच्छा है तेरा। मैं आज ही तेरे पापा जी से बात करती हूँ। ठीक है माँ जी, मैं मोहल्ले के सारे लोगों से भी कह दूँगी और हम बाहर बोर्ड भी लगा देंगे। उन दोनों की बातें चल ही रही थी कि उतने में वहाँ पापा जी आते हैं। अरे बस बातें ही करते रहोगे या अपनी शॉप के लिए नाम भी सोचा है? सोचा है ना पापा जी, सास बहू की लॉन्ड्री। अरे वाह, ये तो बढ़िया नाम है। अच्छा, तुम दोनों सारी तैयारियां करो, मैं बाकी का सामान लेकर आता हूँ। फिर उसके ससुर टेबल और इस्त्री लेकर आते हैं। सास और बहू दोनों देखकर वो बहुत खुश होते हैं। सास बहू दोनों मिलकर कपड़ों को इस्त्री करती थी। बाद में बहू जाकर उन कपड़ों की डिलीवरी करती थी। देखते ही देखते उनकी दुकान काफ़ी अच्छी चलने लगी, काफ़ी ज़्यादा पैसे भी मिलने लगे। कितना अच्छा लग रहा है ना माँ जी, आज गोपाल अगर होते तो वो भी कितना खुश होते। हाँ बेटा, सही कहा तूने, लेकिन अब पिछली बातों को याद मत कर, हमें बस आगे बढ़ते रहना है। तेरी अभी उम्र ही क्या है, तेरे लिए तो कोई अभी हमें अच्छा सा लड़का भी देखना है। नहीं माँ जी, मैं अब शादी नहीं करना चाहती। मैं अभी यही काम करूँगी और आप दोनों की देखभाल करूँगी। अच्छा ठीक है बाबा, वो सब हम बाद में देख लेंगे, तू अब ये कपड़े लेकर जा, इन कपड़ों की डिलीवरी कर दे। फिर मीरा वो सारे कपड़े लेकर जाती है और उन कपड़ों की डिलीवरी कर देती है। ऐसे ही एक दिन मीरा कपड़ों की डिलीवरी करने एक लड़के के घर आती है। उसे देखकर वो लड़का कहता है, मीरा, ये तुम ही हो ना? पहचाना मुझे? अरे अर्जुन, तुम कैसे हो? तुम? मैं ठीक हूँ, तुम कैसी हो और तुम्हारा पति कैसा है? सुना है तुम्हारे ससुराल वाले बड़े ही अच्छे लोग हैं, तुम्हारा बड़ा ख्याल रखते हैं। हाँ, वो तो मेरा सगे माँ बाप से भी ज़्यादा ख्याल रखते हैं। मुझे किसी भी चीज़ की कमी महसूस नहीं होते। मेरे पति के गुजरने के बाद उन्होंने ही मुझे प्यार से संभाला है। उनकी कमी कभी महसूस नहीं होने दी मुझे उन्होंने। I am very sorry Meera, मुझे तुम्हारे पति के बारे में पता नहीं था, इसीलिए गलती से मुंह से निकल गया। तुम्हारा दिल दुखाने का मेरा कोई इरादा नहीं था। अरे कोई बात नहीं, मैं अब ठीक हूँ। फिर मीरा वहाँ से चली जाती है। देखते ही देखते सास बहू की दुकान काफ़ी अच्छे से चलने लगती है और मीरा और अर्जुन की मुलाकातें भी बढ़ने लगती हैं, क्योंकि अर्जुन हमेशा ही मीरा के यहाँ कपड़ों को इस्त्री कराने देता था। अब अर्जुन और मीरा एक दूसरे को पसंद करने लगे थे। ऐसे ही एक दिन मीरा अकेले बैठकर मुस्कुरा रही थी, तभी वहाँ पर उसकी सास आती है। क्या बात है बेटा, अकेले अकेले मुस्कुरा रही है, किसके ख्यालों में डूबी है, मुझे भी बता। देख, मैं तेरी सास ज़रूर हूँ, लेकिन तू मुझे मेरी बेटी की तरह है। माँ जी, अब आपसे क्या छुपाना, मैं किसी को पसंद करने लगी हूँ, उसके साथ घर बसाना चाहती हूँ। अरे ये तो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन ये तो बता कि लड़का कौन है, हम तेरे पापा जी से भी बात कर लेंगे। माँ जी, आप उसे जानती हो, वो हर सुबह हमारे यहाँ कपड़े देकर जाता है। कल आप उसके घर होम डिलीवरी करने चले जाना, तब आप उसे पहचान जाओगे। फिर अगले दिन उसके घर कपड़े देने माँ जी चली जाती है। अरे माँ जी, आज कपड़े देने आप कैसे आए? आपने तकलीफ क्यों उठाई और मीरा क्यों नहीं आई? उसकी तबीयत तो ठीक है ना? अच्छा, तो वो तुम हो। जी मैं कुछ समझा नहीं। तुम ही हो ना जो मेरी बहू से प्यार करते हो? उसकी बातें सुनकर अर्जुन शर्मा जाता है। हाँ आंटी, मैं मीरा से बहुत प्यार करता हूँ और उसी से शादी करना चाहता हूँ। उन दोनों में बातें होती रहती है। फिर मीरा की सास घर आती है और अपने पति से सारी बातें कहती है और उन्हें शादी के लिए मना लेती है। तुमने आज मुझे बड़ी खुशखबरी दी है माला। हम जल्दी अर्जुन के माता-पिता से भी मिल लेते हैं। एक काम करो, कल शाम को ही उनको खाने पर बुलाओ, वहीं पर शादी की बात भी कर लेंगे। फिर वो अर्जुन को फ़ोन लगाती है। हेलो बेटा अर्जुन, कल तुम्हारे माता-पिता को लेकर हमारे घर पर खाने को आना, तभी शादी की बात भी कर लेंगे। ठीक है माँ जी, हम आ जाएंगे। फिर अगले दिन दोनों परिवार मिलकर साथ में खाना खाते हैं। खाना होने के बाद सब मिलकर बातें कर रहे होते हैं। आंटी जी, आपको मुझसे कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना? क्योंकि मैं एक विधवा हूँ और अर्जुन की तो अभी तक शादी भी नहीं हुई। अरे नहीं बेटा, ये तुम कैसी बातें कर रही हो? तुम विधवा हो, इसमें तुम्हारी क्या गलती है? अर्जुन ने तो हमें पहले ही बता दिया था कि वो तुम्हें कॉलेज के ज़माने से प्यार करता है, तभी तो हमारे इतने कहने पर भी अभी तक इसने शादी नहीं की। और आंटी जी, शादी के बाद अगर मैं ये काम कंटिन्यू करना चाहूँ तो आपको कोई दिक्कत तो नहीं है ना? अरे नहीं बेटा, उल्टा हमें बहुत खुशी होगी। अर्जुन ने हमें तुम्हारे बारे में सब बता दिया है और हमें तुम पर नाज है बेटा। इतनी मुश्किलों के बाद भी तुमने ये सब संभाला है। तुम जैसी बहू पाना हमारा सौभाग्य है। फिर वो लोग पंडित जी से मिलकर अच्छा सा शुभ मुहूर्त निकालते हैं और मीरा और अर्जुन की शादी करा देते हैं।